हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बैक मैं चैनल मेरे किचन में आप सबका बहुत स्वागत है आज हम बनाने वाले एक हेल्दी सा ब्रेकफ़स्ट जो फोटाफट बन जाएगी और बहुत ही सिंपल है बहुत आसान तरीके से बनाएंगी तो चलिए आज की रेसिपी सुरू करते हैं औ कर अब उपड़ें आप के लिए स्वागत सुजी नियुक्त खोकार पास ने हैं मेरे डीयनो को जाप भाड़ा अधिक तो मेरे बिडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और खुझ श्टरू कर बताई की मेरेशेपी ने कैसी लगलती है । चलिए स् आप उसे एक बर पीछ ले और पीछ लेंगे एक बर मिख्सिमी पीछ लेंगो बारिग हो जाएगी तो इसे के साथ हम इसमें डालेंuzzass blaze 2-2 दाइ संब्च में आदा कबस दही लिया एक कब सूजी है तो मैंने 6-10 कब़े नमक due car आदा अनुसार और इसे स्वी में और छेटे और सिटे करता हैं, तुकर बात one भराजा, ऩहीं रख दंगे ऐसेख खरी ऊएट और या की शीसा दर्बने की लिए, यह दा आकेच तेन आक पनड़ निलीगे दही सूजी देख जैसे काफीजक ही अनित्टषी अपसुड़ कीरード में थाया है, पाणी क्यों眠 करके हैं पांची था cra decir कैसे ए यहां पाणी किस्यार को आदा होग गया है , पाणी डालना के स्यस्मेंध। और यह हमारा कुछ इस तरीके सा अभी भी गाड़ा इसमें थोड़ा सा पानी और डालेंगे आप पानी अपने जरुत का अनुसार लेंगे अब मैं इसमें ऐसे बता नहीं सकती कि मैंने इसमें कितना डाला है तो मुझे जितना लगा अभी तक मैंने एक से देड़ का पानी ड करेंगे याद रखिए मैंने बेकिंग सोडा डाला है बेकिंग पाउडर नहीं डाला है और यह जब बनाना हो आपको उसी टाइम डाले तो चलि हमारा घोल बनके तैयार है अब हम बना लेते हैं कुछ इस तरीके से हमें हमारा घोल होना चाहिए तो यह हमारा घोल बनके तैया है तो चलिए हम इसे बना लेते हैं तो पहले तवा को गरम करेंगे और इसके ओपर थोड़ा सा तेल डालेंगे और बैटर को थोड़ा इस तरीके से हम इसके ओपर थोड़ा थोड़ा डाल के हलके हातों से इसे फैला देंगे कुछ इस तरीके से अब इसके उपर हम डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा प्याज डालेंगे बारीक कटा हुआ हरा धनिया आप इसके उपर कुछ भी डाल सकते जो आपको पसंद हो जैसे प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, गाजर, जो आपको वेजटेबल पसंद हो आप इसमें आड़ कर सकते हैं और इसके उपर थोड़ा सा साइट से हम तेल भी डाल देंगे और इसे पकने देंगे एक साइट से हम अच्छी तरीके से पकने देंगे देखिए इसमें हलकी छेट सी हो गई है यह हमारा अच्छी तरीके से पक चुका है अब इसे पलट लेते हैं दूसरी तरफ से भी सेक लेते हैं एक तरफ से अच्छी तरीके से पक चुका है और कलर भी बहुत प्यारा आया है तो देखिए हमारा ये सूजी का उत्तपम बनके तयार हो गया है इसी तरीके से और बना लेते हैं आप चाहे तो इस तरीके से आप तवे पर बना सकते हैं अगर आप इस तरीके का पैन रखे हैं तो आप इसमें भी बना सकते हैं, इस तरीके से इसे भी गरम कर लें, इसमें तेल डाल दें और इसमें थोड़ा बैटर डाल देंगे, और से हाथों से फैला देंगे, इसमें थोड़े मोटे बनते हैं, जिसे बजार वाले थोड़े मोटे आते हैं उस तरीके के बनेंगे, कदुकस किया हुआ चुकंदर यह सब ऑप्सोनल है आप जो आपको पसंद हो आप कर सकते हैं इसे भी तरफ से पकने देंगे और यह एक तरफ से पक चुका है दूसरे तरफ से भी पका लेंगे हम तो हमारा यह भी उत्तपम बन के तयार हो गया है आप चाहे तो इस तरीके से भी एक साथ बड़ा चोटा करके एक बार में तीन चार भी बना सकते हैं जिस तरीके से आपको पसंद हो आप बनाईए तो देखिए उत्तपम सारे बन चुके हैं तो इसी तरीके से में सारे उत्तपम बना लूँगी और यह बहुत ही फटापट बनने वाला इंस्टन नासत है आप कभी भी बस सुजी और दही को गोल के रखिए और जब खाने का मन उसमें सोडा नमक डाला और बनाया तो देखिए एकदम सौफ्ट एकदम नरम रूई की जैसा नरम उत्तपम सुजी का उत्तपम बनके तयार है आप इसे चटनी के साथ खाईए या सांबर के साथ मै मिलती रहे मैं मिलती हूं नहीं रेसिप के साथ तब तक लिए बाई बाई थैंक यू फोर वाचिंग